महँगाई, ये शब्द तो दोस्तों आप लोगों ने सुना होगा, लेकिन महँगाई नापी कैसे जाती है, कैसे पता चलता है कितनी महँगाई चल रही है, उसको देखा जाता है inflation से। आज आया है इंडिया का cpi का डेटा, जो कि हेडलाइन नंबर्स होते हैं inflation के, और भी कई तरीके के inflation नंबर्स होते हैं, लेकिन इसको हेडलाइन नंबर बताया जाता है और इसको सबसे ज़्यादा ट्रैक किया जाता है। अगर आप नंबर्स को देखोगे तो नंबर्स आए हैं 4.75% का। यहाँ पे जो cpi का डेटा आया है इन मई 2024, यानी कि अभी जून चल रहा है तो पिछले महीने का ये डेटा आया है, जो कि अगर आप पिछले महीने से कंपेयर करोगे, यानी कि अप्रैल का जो cpi था वो था 4.83%, यानी कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आप लोगों को फॉल देखने को मिल रहा है cpi के डेटा में। और अगर हम थोड़ा सा लॉन्ग टर्म में बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो लोएस्ट इन अ ईयर है, यानी कि आप लोगों को जो 4.75% है पिछले एक साल में ये सबसे छोटा नंबर देखने को मिल रहा है। इससे पहले जो नंबर देखने को मिला था वो मिला था मई 2023 में, जब 4.31% आया था, जो कि प्रीवियस लो था, और अब जो लो है वो 4.75% का लग चुका है। और दोस्तों आप लोगों को पता होगा जो आरबीआई का टारगेट होता है वो होता है 4% का टारगेट होता है आरबीआई का, plus minus two percent, two percent का मार्जिन यहाँ पे दिया जाता है और 4% के आसपास आरबीआई रहने की कोशिश करता है। ना ही बहुत कम inflation अच्छा होता है, ना ही बहुत ज़्यादा inflation अच्छा होता है। और यहाँ पे जो नंबर्स नजर आ रहे हैं वो 4% के आसपास ही नजर आ रहे हैं, और इसी वजह से आप लोगों को यहाँ पे गिफ्ट nifty में थोड़ी सी तेजी भी देखने को मिल रही है। गिफ्ट nifty ऑलरेडी 23,447 पे पहुंच गया है, जो कि आज के फ्यूचर की क्लोजिंग के हिसाब से लगभग 70-75 पॉइंट्स ऊपर है। और दोस्तों लेकिन इससे आपको क्या पता चलता है, क्या कल nifty में तेजी रहेगी? अभी दोस्तों इससे कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि इससे भी बड़ा इवेंट आज रात को होने वाला है, जो कि है फेड की रेट हाइक का आउटकम आज आने वाला है, और यूएस का cpi डेटा भी आने वाला है। यूएस के cpi डेटा और इंडिया के cpi डेटा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा फेड की रेट हाइक जो आउटकम है उसमें क्या आने वाला है, और इसी से डिसाइड होगा कि कल हमारे मार्केट्स में क्या होगा। पहले तो डिसाइड होगा कि यूएस के मार्केट्स में क्या होगा और फिर उससे कल हमारे मार्केट में क्या होगा, इसी बड़े इवेंट से पता चलने वाला है। लेकिन जब तक ये इवेंट नहीं हो जाता है तब तक cpi के लिए गिफ्ट nifty जो है रिफ्लेक्ट कर रहा है। और अगर आप ग्लोबल मार्केट्स को देखोगे, यहाँ पे यूएस के मार्केट्स आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, यूएस के मार्केट्स में भी पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है। लेकिन दोस्तों जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि फेड की मीटिंग का आउटकम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इवेंट है आज, जो कि आज रात के 12 या 1 बजे के आसपास होगा। और उस इवेंट में क्या होता है, उसमें रेट हाइक्स होते हैं या नहीं होते हैं, उसके ऊपर भी मैं वीडियो डालूंगा, लेकिन उसके लिए आप लोगों को ये चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और अगर आप इस चैनल के और भी ज़्यादा क्लोज आना चाहते हैं तो आप इस ज्वाइन बटन को क्लिक करके मेंबरशिप्स को एक्सप्लोर कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग ज्वाइन कर सकते हैं।